हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे हमारे chapter number 15 plant growth and development का next topic, that is development. Topic का नाम क्या है हमारा? डेवलपमेंट। डेवलपमेंट के साथ हम basic differentiation of the growth भी हम डिस्कस करेंगे एंड डिफरेंशिएशन ऑफ ग्रोथ। आज ये दो टॉपिक हम इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। डेवलपमेंट क्या है? सबसे पहले डेवलपमेंट आप स्टडी करने से पहले आप प्रीवियस वीडियोस को देखकर आप बेसिक कंसेप्ट इंट्रोडक्शनरी वीडियो को आप देखेंगे तो वहां पर बेसिक आपको बताया हुआ है। मैं फटाफट से बता देता हूं। डेवलपमेंट जब कोई भी सेल चाहे वो मास या नंबर की फॉर्म में ग्रोथ करता है तो जब कोलाइड ग्रोथ होती है, मींस कि एक दूसरे से टकरा के, एक दूसरे से जुड़ के, ठीक है, एक साथ टुगेदर जब ग्रोथ होती है और फिजिकल चेंजेस अपीयरेंस होती है, फिजिकल चेंजेस अपीयरेंस होती है। जैसे एक प्लांट पहले डे 1 पर छोटा है, डे 15 पर थोड़ा बड़ा, फिर बड़ा, फिर टोटल मैच्योरेशन स्टेज में आ जाता है, तो उसको क्या कहते हैं? डेवलपमेंट कहते हैं। और डेवलपमेंट क्या है? विजिबल और मेजरेबल है। डेवलपमेंट क्या है? विजिबल होती है और मेजरेबल होती है। दो मेजर कैरेक्टरिस्टिक हैं डेवलपमेंट के। ग्रोथ में माइट बी अगर सेल नंबर ऑफ डिवाइड में अगर एक ही डिवीजन हुआ तो वो मेजरेबल नहीं है। हाँ, अगर हम सिर्फ लेबोरेटरी कंडीशन की बात करें तब वो मेजरेबल है, बट जब ओपन कंप्लीट एटमॉस्फेयर्स की बात करते हैं तो डेवलपमेंट ही मेजरेबल है। यस, हमें दिखता है कोई भी प्लांट है, यस हमने एक साल पहले लगाया, एक साल बाद देखें जैसे ग्रोथ हो गया, बड़ा हो गया जी एक तो प्लांट, राइट, देख सकते हैं। अगर आज एक कोई बच्चा है छोटा है, अगर आप 10 साल बाद देखते हो तो डेवलप हो जाएगा, उसकी मैच्योरिटी स्टेज में आ जाएगा वो, राइट। तो इसी तरह से वो उसको क्या कहते हैं? डेवलपमेंट कहते हैं। ये ही एक इनडायरेक्ट या फिर कह सकते हैं आप एटमॉस्फेरिक पॉइंट ऑफ व्यू से कह सकते हैं डायरेक्ट, और लेबोरेटरी की वजह से कहते हैं इनडायरेक्ट। एक तरह का पाथवे है, एक तरह का पार्ट है ग्रोथ का, राइट। और ये ग्रोथ और डेवलपमेंट एक दूसरा के अगर कह सकते हैं पैरेलल है, राइट। ग्रोथ होगी तो डेवलपमेंट होगी, डेवलपमेंट हो रही मीन्स उसमें सेल भी डिवाइड हो ही रहा है, ग्रोथ हो रहा है। तो ग्रोथ डेवलपमेंट का एक जर्नल Flow Chart है। सबसे पहले डेवलपमेंट के लिए होता है मेरिस्टेमेटिक Cells, meristematic cells pass होते हैं प्लाज्मेटिक सेल्स से, या फिर प्लाज्मा से कह सकते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से, ठीक है। मूव करते हैं किस तरफ? एलोंगेशन फेज की तरफ। जब मैंने डेवलपमेंट ग्रोथ में पढ़ाए थे, एलोंगेशन से मूव करेंगे किसकी तरफ? मैचुरेशन स्टेज की तरफ। मैचुरेशन से दोबारा से कहां आ जाएंगे? डेथ। पहले सेल बड़ा मेरिस्टेमेटिक में प्लाज्मा मेम्ब्रेन से क्रॉस होकर एलोंगेटेड स्टेज पे आएगा, एलोंगेटेड से कहां जाएगा? मैचुरेशन पे, मैचुरेशन से दोबारा से डेथ हो जाएगी उस सेल की। एक, अब मैं यहां से बताता हूं, एक प्लांट पहले बड़ा हुआ, प्लांट हमने उसको न्यूट्रिएंट्स मिले, वो डेवलप हुआ, थोड़ा सा डेवलप हुआ, एलोंगेटेड स्टेज में आ गया, पूरा बड़ा हुआ, मैचुरेशन स्टेज में आ गया, उसने फ्रूट्स वगैरह सब कुछ दिया, ठीक है, और जब उसके सेल्स ऑटोमेटिकली डेड हो गए तो वो डेड में स्टेज में चला गया। लेकिन प्लांट सेल्स में ये जो प्रोसेस है काफी ही स्लो प्रोसेस है। कैसे प्रोसेस है ये? अगर मैं बात करूं एक एग्जांपल यूकेलिप्टस, सिर्फ यूकेलिप्टस प्लांट की बात करूं तो उसका एवरेज जो लेंथ होती है वो 100 मीटर का होता है। एवरेज लेंथ जो होती है 100 मीटर की होती है यूकेलिप्टस के पेड़ की, और वो ग्रोथ करने में एवरेज 10 से 15 साल लेता है। 10 to 15 years अगर ग्रोथ में लगे हैं तो क्या है, बहुत ज्यादा टाइम लगा है। अब जैसे बनियन ट्री है, बनियन ट्री डेवलपमेंट के लिए कम से कम भी ना 50 to 60 years लेते हैं, 50 to 60 years maturation stage में जाने के लिए लेते हैं वो। लेकिन रहते कहां, कितने कितने साल है, 500 साल, 1000 साल, 2000 साल, बहुत लंबी लाइफ होती है बनियन ट्रीज की, राइट। ऐसा क्यों? वो दूसरे प्लांट्स की तरह क्यों नहीं सूख जाते? Because of that they have large number of meristematic cells. कौन से सेल्स सबसे ज्यादा होते हैं उनमें? Meristematic cell. कोई भी सेल की लाइफ डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंड करती है मेरिस्टेमेटिक सेल्स के ऊपर, राइट। तो आपको ये चीजें पता होनी चाहिए।
तो इसी वजह से मैंने ग्रोथ का जो डिफरेंशिएशन पार्ट है वो मैंने, हालांकि मुझे पहले पढ़ाना चाहिए था अकॉर्डिंग टू your syllabus, मैंने बाद में क्यों पढ़ा रहा हूं, because of that आपको मेरिस्टेमेटिक सेल का फंक्शन पता होना चाहिए, तब भी आप डिफरेंशिएशन को अच्छे से समझ पाएंगे, राइट। तो आइए अब पढ़ते हैं डिफरेंशिएशन। सबसे पहला नॉर्मली हम स्टैंडर्ड डिफरेंशिएशन क्या है? डिफरेंशिएशन मींस एक सेल जब अपना फंक्शन परफॉर्म कर लेता है, एक सेल जब अपना सेल साइकिल में फंक्शन परफॉर्म कर लेता है, फंक्शन परफॉर्म करने के बाद जब वो मैच्योरिटी स्टेज में आता है, पूरा फुली मैच्योर स्टेज आ गई कि यस, कि this cell have the capability to divide to daughter cell, कि जब उस सेल में कैपेबिलिटी आ जाती है दूसरे एक डॉटर सेल को डेवलप करने की, डिवाइड करने की कैपेबिलिटी आ जाती है, उसमें इतना जेनेटिक मटेरियल अवेलेबल होता है कि वो दूसरे सेल को ट्रांसफर कर सके, दूसरे सेल को वो डिवाइड कर सके। तो ऐसी स्टेज को क्या कहते हैं हम? डिफरेंशिएशन ऑफ the cell कहते हैं। क्या कहते हैं? डिफरेंशिएशन ऑफ the cell कहते हैं, राइट। It differentiation कैसी हो सकती है सेल डिवीजन में? It might be asexually और सेक्सुअली। एसेक्सुअली तो उसी सेल से डेवलप होता है, सेक्सुअली में आगे फर्दर दो टाइप्स आते हैं, मियोसिस एंड माइटोसिस, जो सोमैटिक सेल सेक्स सेल्स की बात करते हैं, मेल फीमेल गैमेटिक सेल्स की बात करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास रीडिफरेंशिएशन। क्या है? री से पहले आप Dedifferentiation आप पढ़िए। Dedifferentiation सेल्स क्या है? Dedifferentiation प्रोसेस एक ऐसी प्रोसेस है जब सेल डिवाइड हो रहा है, सेल डिवाइड हो रहा है, डिवाइड होते होते एक पर्टिकुलर एक स्टेज पर पहुंच गया, यस, वहां पर उसकी कैपेबिलिटी खत्म, खत्म। और जब वो डॉटर सेल बन गए, जब डॉटर सेल से दोबारा से डेवलपमेंट होती है, राइट, तो उसे क्या कहते हैं? Dedifferentiation process. Dedifferentiation process क्या कहते हैं कि एक सेल है, ये डिवाइड हो गया डॉटर सेल्स में, ठीक है, इसकी कैपेबिलिटी खत्म, ये भी अपने प्रॉपर फंक्शन में आ गए, इन्होंने भी डिवाइड कर दिया, लेकिन यहां पर इस सेल में भी पर्टिकुलर एक कैपेबिलिटी होती है दोबारा से डिवाइड करने की, उसके जो पेरेंटल सेल के डॉटर सेल में भी वो दोबारा से अपने आप को भी पेरेंट सेल में भी कन्वर्ट कर सकता है, तो उसे क्या कहते हैं? Dedifferentiation process. Third is the redifferentiation. Redifferentiation का क्या मतलब है? Redifferentiation का मतलब है जब यहां पर सेल डिवाइड करते हुए अपनी कैपेबिलिटी, अपनी कैपेसिटी को लॉस कर देता है, लूज कर दी उसने अपनी कैपेसिटी कि वो दोबारा से डिवाइड नहीं हो सकता है, बट मेरिस्टेमेटिक सेल की हेल्प से ये दोबारा से एक्टिव होता है। क्या होता है? दोबारा से एक्टिव होता है और डिवाइड करता है सेल को, उसको क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? Redifferentiation. जो कि डिवाइड हो चुका है ऑलरेडी, वो कहीं ना कहीं से तो आया होगा सेल जो पहले मदर सेल है और दोबारा से डिवाइड हो रहा है, इसको क्या कहते हैं? Redifferentiation process. So this is the whole for the differentiation process and the development part. इसी के साथ ये वीडियो यहीं पर खत्म होती है और मैं आपसे कहना चाहूंगा हमारा जो चैनल है प्रोफेसर DR Vij, आप सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और जो भी वीडियोस आप अपलोड होती हैं आप उनको इमीडिएट बेसिस आप बेल आइकन को प्रेस करने पे आप उन वीडियोस को आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और उनको आप देख सकते हैं, राइट। यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट में 9 से लेकर +2 तक physics, chemistry, mathematics and biology की NCERT based syllabus videos available हैं, आप इनको देखकर अपने कैरियर को एनहांस कर सकते हैं। Thank you so much.